दोस्तों नमस्कार स्वागत है एक बार फिर से आज की बड़ी और ताजा खबरों में सभी खबरे सेलेक्टेड और आपकी काम की बस आपसे निवेदन है कृपया वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी बटन जरूर दबा दें अपनी राय हमारे कम लग गई है पांच माह से कुरोना नहीं था भाजपा के बाहर के लोगों के आने से यहां महामारी फैली है कहना है ममता बैनर जी का दोस्तों इसके बारे में डीटेल में जानेंगे वीडियो को पूरा देखेगा वहीं बंगाल चुनाओं पर सर्वद अलिये बैठक में भा के बैयान पर ममता के खलाफ हो गई है इस खबर को भी जानेंगे विस्तार में और वहीं बीजेपी अध्यक्ष दिली खोश के चुनाओं प्रचार पर इलेक्शन कमिशन ने लगाया है 24 घंटे का बैन क्या है पूरा मामला जानेंगे और वहीं अमित्शा का राहुल गानी पर पलट वार खटर ने किसानों से अपील की बोले मानवता के अधार पर वापस लेले अंदोलन दोसों अंदोलन वापस होगा या नहीं होगा क्या है मारे देश में व्यवहार क्या है कहर सब कुछ जानेंगे विस्तार से तो चलिए आज की पहली बड़ी खबर शुरू कर के राश्वी अध्यक्ष नडड़ा ने पश्रिम बंगाल के पानगल की चुनाव रैली में का कि ममताब एनरजी को बंगाल की कोई चिंता नहीं है उन्होंने बंगाल के भविश्य को अंदकार में डाल दिया है शिनिवार को पांचवे चरण के लिए वोटिंग होने वाली है ऐसे में बंगाल चुनाव के अंतिम चरणों का प्रचार तेज है और शिनिवार को ये प्रचार चल रहा था ऐसे में नडड़ा में ममता बैनार जी को ले लिया है आरे हातों क्या होगा बंगाल का भविश्य आने वाला वक्त बताएगा आपको क्या लगता है अपनी रा भाजपा बाहर से लोगों को लाकर फैला रही है महामारी जियां दोस्तों कोरोना महामारी का उग्रूरूप धारण करने के बाद बंगाल चुनावों के बीच बचे चरणों को लेकर आयोग ने सर्वदलिये बैठक बुला लिया है इसमें ममता बैनार जी भाजपा पर बि अगली बड़ी खबर बंगाल चुनाव पर सर्वदलिये बैठक भाजपा नेता बोले प्रोटोकॉल का करेंगे पालन महीं ठीमसी ने बचे मक्तदान की मांग की है भाजपा निताओं ने चुनाव आयोक से की मुलाकात और कहा कि अब हर दिशा का पालन किया जाएगा हर दिशा निर्देश को माना जाएगा चुनाव आयोक ने शुक्रवार को कुलकता में बंगाल चुनाव को लेकर जो बैठक बुलाई थी उस रेलियों की पाबंदी का अधिकार है ऐसे में रोड शो रेलियां जनसभाएं बंद की जा सकती है या फिर उन में पांच या दस कारिकरताओं के समू में सामाजिक दूरी रखते हुए डोर टूर परचार करने का प्रस्ताओं भी आ सकता है देखना ये होगा कि टीमसी अब मतदान और आखरी तिथी में होना चाहिए हलाकि अंतिम चरण के चुनाव के लिए नामंकन वापस लेनी के अंतिम तिथी 12 अप्रेल थी उसका मतदान 26 अप्रेल से पहले नहीं हो सकता हाई कोट में निर्देश दिये हैं कि राजनीतिक दलों के प्रचार प्रसार के अंदर स्वास सम्भी सभी दिशन निर्देशों का कड़ाई से पालंगी होना चाहिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर के दरफ को लेकर नादिया में गर्जे अमित शाह वोले घुस पैठियों को हम क्यों नहीं भगाएं पश्चिम बगाल में च्छटे चरण के चुनाव के लिए नेताओं ने पूरी ताकत जोंक दी है च्छटे चरण के तहत चार जलों की 43 सीटों पर 22 अप्रेल को वोट डाले जाए भाजपा का चुनाव प्रचार अभियान तेजी से इसी कड़ी में आगे बढ़ रहा है शुक्रवार को भाजपा के कई दिगज नेता पश्ची मंगाल में प्रचार प्रसार के लिए जुटे हैं ग्रामंतरी अमित शाह ने बंगाल की मुख्यमंतरी ममताब एनरजी पर जम अर्थियों का जीवन जी रहे हैं जबकि बड़ी संख्या में घुसपैठी हमारे आराम से रहे हैं यह हमारे युवाओं की नोकरी खा रहे हैं गरीबों के अनाच पर इनकी नजर है यहां के संसाधनों परी कबजा कर चुकी हैं ऐसे लेकर उन्होंने कहा कि मतुआ और नाम बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ पच्चिम मंगाल से आ रहे हैं एक और बड़ी खबर किंद्री बलों के गिराव वाले बयान पर मम्ता के खिलाफ F.I.R. दर्ज भाजपा अल्प संख्यक प्रकोष्ट कूच बिहार के जिला अद्यक्ष सिद्धी मिया अली ने आयुजित रैली के दोरान उनके उकसावे वाले बयान के खिलाफ बुद्वार को मामला दर्ज करवाया है ममता बैनरजी के खिलाफ F.I.R. दर्ज हो गई है पच्चिमंगाल विधानसवा चुनाफ का आदर सफर खत्म हो चुका है कूच बिहार के माता भांग पुलिस आयुजित रैली के दोरान उन्होंने ऐसे बयान दिये जो काफी उकसाने वाले हैं उन्होंने दावा किया कि उटके बयान के कारण ही शीत कुल्ची की घटना हुई है माता भांगा पुलिस टेशन में उन्होंने वीडियो फुटिज भी जमा करवाए है तोस्तों सीम जिले अगरे मोदी पर निशाना साधा और लिजाम लगाया कि पीम केर फटेश में कितना पैसा आता है यह किसी को पता नहीं लगता अगर कोई राज पैसों कि उसे नहीं Дिया जाता पैसे वैग्सीन के इस्तनाल के लिए खरीदि के लिए क्यूंने ही क्यों नहीं इस्तमाल किये अगली बड़ी खबर के तरफ अमित शाहकार राहुल गांधी पर पलटवार उन्होंने कहा कि बीजेपी के डियने का मतलब डेवलपमेंट नेशनिलिजम और आत्मन निर्भर होना है पश्चिम बंगाल के नदिया जिले के तेहत्ता में चुनावी सभा को आयजवित करते हुए संबोधित करते हुए केंद्री ग्रह मंतरी अमित शाहने चत्तारूर तुर्डमूल कॉंग्रेस के अलावा वाम दल और कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साधा है पश्चिम बंगाल में जारी विधानसभा चुनाव के छटे चरण के चुनाव के लिए सभी पार्टियों ने प्रचार शिरू कर दिये हैं केंद्री ग्रह मंतरी अमित शाहने शुकरवार को नदिया जिले के तेहत्ता में कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साधा दो मई को सो स बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ वेस्ट वंगाल में बीजेपी अध्यक्श दिलीगोश के चुनाव प्रचार पर एलेक्शन ने लगा दिया है 24 गंटे का बैन आखिर क्या है बड़ी वज़ा पश्री मंगाल के चौथे चरण के चुनाव के दुरान शीतल कुची विधानसवा सीट पर CISF कर्मी की गोलीवारी में चार लोगों की मौत हुई इसी वज़ा से घोश ने दिया वद विवादित बयान और अब इलेक्शन कमि के चुनाव प्रचार करने पर उन्हें कड़ी चितावनी देकर ये कहा गया है कि उन्होंने आधर शाचार साहिंता लागू होने के दौरान सारजुनिक टिपनी करते समय बयान देने से परहिस करनी की सला दी गई है पावंदी 15 अपरेल के शाम साथ वज़े से 16 अपरेल शा आयो क्या बोली पश्यम बंगाल के चुनाव में कुरोना संकट को देखते हुए आकरी तीन राउंड का मतदान एक ही साथ कराने के सुझाव का वीजेपी ने विरोध किया है चुनाव आयो की ओर से मतदान और पचार के दौरान को बुलाई गई सर्वदलिय बैठक में बी एक पालन करेंगे हमारी अपील है कोई ऐसा कदम ना उठाया जाए जो मतदाताओं का भेगभाव करता है जहां बोटिंग बाकी है जिन जगों पर मतदान हो चुका है और जहां होना है वह सभी तरह में एक ही तरह के नियमों का पालन होना चाहिए को रोना के लगतार कमेंट हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर देजिएगा बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ खटर की किसानों से अपील बोले मानवता के अधार पर वापस लेने आंदोलन हर्याना के मुख्यमंतरी मनुहरलाल खटर ने के नाएक रशी कानून के खलाफ विरोध कारिक्रमों में लोगों की संख्या को गटा दिया है यह पचास और दोसो ली निर्धारित है से पहले राजसरकार ने खुल अस्थानों में आयुजित होने वाले कारिक्रम में बंद स्थान देदी थी त् Date लेकिन कोविट के बढ़ते मामलों की वज़ए से एक बरस्तिती चुन्ता जनक हो गई है रोजाना कोरोना के बढ़ते वे मामले को देखते हुए ये बायान दिया गया है कोविड-19 से जीवन को खत्रा हो सकता है ये बैठक में कहा गया है मुख्यमंतरी ने कहा कि किसानों को अपना अंदोलन मानवता के अदार पर वापस ले लेना चाहिए स किसानों से बात्चीत की जाए ताकि उन्हें यह से अटाया सके ताकि उनके स्वास्त पर कोई को इस अपर खुले में बैठे हुए है तुस्तों क्या कहेंगे आप अपनी राय मारे कमेंड बॉक्स में जरूर शेयर करें रणदीब सुर्जेवाला के बाद अब अब दिग् के आवास पर क्वारंटाइन है वहीं कॉंग्रेस के निता रंदीब सिंग सुर्जेवाला भी कुरूना पॉजिट करके जानकरी दी कि मेरी कोविट जांच पॉजिवाई है फिलाल में दिल्ली में अपने निवास पर हूँ यह जानकारी त्वीट करके दिग्विजय ने द शुमार किया जाता है दोस्तों बड़े बड़े लोग भी कुरूना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं ऐसे में आप भी अपनी सुरक्षा की खुद रखिए चेरे पर मास्क लगाए आप तो को सैनिटाइजर करिए घर में रहें लोगों से दूरी बना कर रखिए अगली के दो लाग से अधिक नए के सामने आएं 37 दिनों में कुरोना संक्रमण के बढ़ने का सिलसिला जारी है जिस सरफतार से कुरूना वाइरस के मामले बढ़ रहे हैं उसे देखकर सरकार भी चिंता में हैं कुरूना के खिलाफ जंग में सरकार की क्या रणनीती है इस पर कि रणनीती किंद्र सरकार की क्या है दोस्तों राहुल गांधी तंज मारने में नंबर वन है दोस्तों ये बात जग जाहिर है कि राहुल गांधी तंज मारने में नंबर वन है वो पहले भी आरोप और निशाना साथ चुके हैं उन्होंने कहा था ट्वीट करके ना टेस्ट सामने आना होगा सफाई का ध्यान रखें सैनिटाइज करते रहें खुद को बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरह बीजेपी बंगाल में बाकी चरणों के चुनाव एक साथ कराने के पक्षमे नहीं चुनाव आयो को दी है यह दलील बंगाल में कुरोना के मामले लगाता जाने हैं इस पर भी वात हो नहीं है बाकी 49 प्रतीशतों को भी वही अधिकार मिलना चाहिए सबको बराबरी के अधिकार मिलने चाहिए हाली में कई राज्यों नगर में निगम के चुना हुए और कोविट के बढ़ते मामलों और लोकतांत्रिक प्रक्रिया में कोई अब क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट करके जरूर बताए इसी के साथ बढ़ते हैं अगली बड़ी ख़बर की तरफ पूरे यूपी में हर रविवार को लॉकडाउन रहेगा मास्क ना लगाने पर 10,000 रुपे का जर्माना भी देना पड़ेगा राज में करोना के बढ़ते मा मामलों को देखते हुए योगी सरकार काफी सक्त हो गई है उन्होंने कहा कि अगर आप मास्क लगाए बिना दिखाए देते हैं तो एक हजार रुपे का जर्माना देना होगा यूपी सरकार ने हर रविवार को राजी में पूरी तरह बंद के आदेश दिया है गुरवार को कुछी राज्यों में गोशड़ा होई है वहीं सारे स्कूल 15 माई तक बंद रहेंगे यूपी वोट की परिक्षाइन टाल दी गई है गुरवार को ही राज में महामारी की शुड़ात के बाद से एक दिन में सबसे ज्यादा मामले सामने दर्श किये गए थे जो की 22,449 थे इस अवदी में 104 लोगों की मौत हुई इस मामले में बड़ी संख्या में लगातार वरदी हो रही है क्या कहेंगे अपनी राये बार साथ कमेंट में शेयर करें और अपनी राये भी दें साथ ही दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें अगली बड़ी खबर की तरफ चुनाप रिचार पर रोक लगने के बाद बीजेपी के दिलीब खोश का ममताब एनरजी पर तंज कहा धरना नहीं दूँगा पश्यमंगाल में निर्वाचन आयोग द्वारा बीजेपी के दिलीब खोश पर 24 घंटे के लिए बैन लगाया ग दोस्तों आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी जिसमें हमने आपको सारे लेते सब्डेट बताए दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए शेयर करते रहिए धन्यवाज